गोल्डी रॉजर, King of the Pirate, वो बंदा जिसने स्टी को Conqueror किया था, वो बंदा जिसने Rocks D. Zebeck को हराया था, आखिर इस कैरेक्टर को हराने की ताकत कौन-कौन रखता है, विकॉज ये वो कैरेक्टर है जिसके Power Level से दूसरे कैरेक्टर का Power मा पा जाता है, अगर तुम One Piece में किस कैरेक्टर को बोल दो, या फिर Oda Sin से बता दे, manga chapter या anime episode के अंदर कि ये इतना strong है कि ये गोल्डी रॉजर तक को rival करता था, तो उसी से पता चल जाता था, कि ये One Piece World का one of the strongest character में से एक है, और आज मैं उसी से related बात करूँगा, और आज मैं बताऊंगा कि आखिर वो कौन से क ये वीडियो का जो भी मैं कहूंगा, वो सब मेरे opinion पर based है, तो हो सकता है तुम्हारे opinion से ये match ना खाए, तो माफ कर देना, because ये मेरा personal opinion है, agree करो तो भी comment box में बताना, disagree करो तो भी comment box में बताना, लेकिन comment box में राय देना, मत भूलना, ये कोई ranking video भी नहीं है, तो सबसे पहल ये वाला character जो मुझे लगता है, ये goldie roger को हरा सकता है 1v1 battle में, तो वो कोई और नहीं white beard है, हाँ ये वाला सुन के तुम्हारे दिमाग में सवाले उट सकती हैं, लेकिन मैं white beard को consider सिर्फ एक basis पे कर रहा हूं, because इसके पास जो devil root power थी, गूरा गूरा नोमी, जिससे ये world तक को destroy कर सकता था, ये जब roger से fight करता था, जब हमें roger के खिलाब इसकी battle दिखाए गई थी, तो वहाँ पर ये hockey classes चले थे, इसी से पता चल जाता है कि ये hockey में roger के level का था, बट अगर तुम सोचो, white beard अपना devil root power को full potential पे use करें, हाला कि वो करेगा ने, लेकिन हम यहाँ पर ब दुनिया को destroy कर देगा, इसी वज़े से उसे world strongest man कहा जाता था, ये वो character है, जिसे हमने marine ford में जब वो बूढ़ा था, cancer patient था, उस हालत में भी कोई name attack use करता हुआ नहीं देखा था, और तुम सोच लो यार, ये बंदा अगर name attack use करता, तो किस level का तबाही मचाता, तो हाँ white beard के पास world को destroy करने की power है, और अगर वो आ जाए, world को destroy करने पे, तो वो किसी को भी हरा सकता है, because वो उस area को ही destroy कर देगा, पूरी तरीके से, और Roger एक normal human है, जिसका हाकी एक next level पे है, तो यहाँ पर जब area को destroy करने की बात आएगी, तो वहाँ पर white beard obviously जीच जाएगा, because उस area को वो पूरी तरीके से destroy कर देगा, and Roger वहाँ से कैसे बचके निकलेगा, because तुम जिस दुनिया में रहते हो, उसी को ही वो destroy करके जीच सकता है, आगे बढ़ते next character की तरफ, जो मुझे लगता है, यह gold Roger को हरा सकता है, वो है लूफी का बाप, monkey d dragon, यह कैसा character है, जो कि ऐसा theories कहते है कि इसकी bounty Roger से भी जादा होगी, plus यह world का सबसे खतरनाक criminal है, यह direct पंगे लेता है world government से, यह लूफी का बाप है, गार्प का बेटा है, तो bloodline ही इतना खतरनाक है, तो इससे यार पंगे लेने के बारे में ऐसे वैसे लोग नहीं सोच सकते, यह revolutionary army का head है, plus इसके पास भी किस कुछ बात नहीं कर सकते, क्योंकि जब power rebel होगा, तब अलग level पे जाएगा, but सबसे बड़ा main चीज जो आता है, वो था sabo का हाकी, sabo को तुमने एक खास तरीके का हाकी type attack करते होगा, dragon claw, and यह dragon claw, बाकि जितने भी हाकी अभी तक हमें one piece के अंदर दिखाए गये है, मतलब हाक कि जो sabo यूज करता है, इसे 100% monkey dead dragon नहीं सिखाया है, और यह character अगर हमें power दिखाता है, वो reveal होता है, तो हम सायद यह कहर सकते हैं, कि यह character है, जो gold roger को हरा सकता है, आगे बढ़ते हैं, और तीसरे character पर आते हैं, जो मुझे लगता है, गोल्डी रॉजर को हरा सकता है, वो ह इमु सामा, इमु सामा के बारे में हमें बहुत कम पता है, इसके power के बारे में भी बहुत कम पता है, इसका transformation या कहूँ shadow type जो power हमें एक silhouette में दिखाया गया था, और sabo जब इन से लड़ा था एक तरह से, उस time पर सो किया गया था, और देखो, इमु सामा सबसे highest authority बे बैठती है, या बैठता है, इसके gender अभी तक reveal नहीं हुआ है, लेकिन हम इसको female एक तर से consider करेंगे, because मेरे को मन करता है, female consider करने का बागी कभी male consider हो जाए, reveal हो जाए तो लग बात है, ये character अगर आगे जा करके अपना power show करता है, या फिर करती है, तो फिर ये one piece world की one of the strongest character हो सकते है, या फिर सबसे powerful character भी हो सकती है, क्योंकि ये उन 20 kings के खांदान में से ही है, या फिर उनहीं में से कोई एक है, जितने joy boy के खिलाप जंग जीती थी, और joy boy को हराना चाहे किसी भी तरीके से हराओ, because joy boy यार joy boy है, वो one piece world का god है, और one piece world का actual hero भी है, और जो emu sama है, one piece world की main villain है, plus king of the world है, इतने सालों से rule करती भी आ रही है, तो इसके पास उस level का power ना हो ना, इस character के साथ मजाक हो जाएगा, plus five elders तक को ये जुका के रखती है, मतलब हाँ यार, ये strong तो होगी ही, आगे आते हैं next character पर बात करते है, जो मुझे लगता है कि goldie roger को हरा सकता है, वो कोई और वो है अपना joy boy, और अभी वाला joy boy नहीं, previous joy boy जो 800 साल पहले exist करता था, 800 या 900 साल पहले, और देखो मैं अभी वाले joy boy को इसलिए consider नहीं कर रहा हूँ, because अभी वाला joy boy है, अपना luffy, वो अभी उतना powerful नहीं है, जितना actual joy boy है, हमें उसके power के बारे में बता आ गया है, लेकि तो खुद नहीं पता है कि वो नीका है, joy boy है, वो खुद नहीं जानता है, लेकिन उसके पास potential है, और future मैं जब वीडियो बनाऊंगा, जब लूफी का power up होगा, 100% वो रॉजर को हराने का ताकत रखेगा, वो रॉजर को सरपास कर चुका रहेगा, लेकिन फिलाल लूफी उ छोड़ देतो हो, इम उसामगा क्योंकि power रिवील नहीं हुआ है, बट joy boy का power हमें सो किया गया, बस जलक ही दिखाया गया, लूफी के थुरू, लेकिन actual joy boy का power हम उसी से अंदाजा लगा सकते हैं, कि भाई उस जमाने का वो first pirate था, एंड उसके पास एक तरसे को वो पहला user थ आता है, और यह वाला final है, because इसके बाद मुझे नहीं लगता कि कोई और character बैसता है, जो gold roger को हरा सकता है, क्योंकि gold roger one of the strongest character है, इससे लडने की power ही कुछ लोगे के पास है, इसको हरा पाना तो दूर का बात है, तो हां मुझे एक character अब भी दिखाया देता है, जो उसको हरा आज के यौंकोस काम करते हैं, pirate में तो भाई उसका सबसे बड़ा भॉकाल था, और वो king of the world मनना चाता था, और वो दंबी रखता था, साइद वो बन भी जाता, because five welders सबसे highest authority पिया है, और उस गद्दी पे इमुसामा बैठता है, या फिर बैठती है, और रोग्जदी जब भाई उसके अंडर ऐसे character काम करना, प्लस उसको हराने के लिए दो सुपर पावर का हात मिलाना पड़ा था, गार्प एंड रोजर को, फिर भी जो गार्प का चेहरा है, वो इस हालत पे आ गया था, तुम देखो, प्राइम गार्प को तुम इस चेहरे के साथ इमाजिन कर सक वैसे यही था वीडियो, तुम्हारे क्या मनने इस से related मुझे कमेंट बॉक्स में बताना मत भुला, अब वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक मारो, चैनल पे नहीं आगो, इस चैनल लो सब्सक्राइब करके बैल आइकन ओन करो, जिससे मैं जब भी कोई नहीं वीडियो